एक जुलाई से ANM course में एडमिशन के लिए फॉर्म एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे। एक जुलाई से इकतीस जुलाई तक आप ANM course में एडमिशन लेने के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई भी एंट्रेंस एग्जाम नहीं होगा, केवल टेंथ और ट्वेल्थ की मेरिट बेस पर ही आपका सिलेक्शन होगा। नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel smart Pathshala पर बहुत बहुत स्वागत है। My name is Firoz Bi, U P P S C nursing officer. Now I am working in A N M training centre Moradabad, Uttar Pradesh. तो आज की वीडियो उन सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है जो लोग दो हज़ार तेईस में ANM course में एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर जो लोग गवर्नमेंट सीट पर ANM कोर्स करना चाहते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है, ANM कोर्स में एडमिशन लेने के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है। एक जुलाई से इकतीस जुलाई तक फॉर्म अप्लाई करना स्टार्ट हो जाएंगे। और उसके लिए मैं सबसे उसके लिए जो हमारी आशा और संगनी है, जिनको काम करते हुए पाँच साल हो गए हैं, वो अपना सर्टिफिकेट जाकर बनवा लीजिए, क्योंकि जब आप अप्लाई करना स्टार्ट होंगे तब आपको फॉर्म एप्लीके फॉर्म फिल करते समय आपको आपका एक पाँच साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट चाहिए होगा। साथ ही आप करेक्टर सर्टिफिकेट भी बनवा लीजिए, क्योंकि लास्ट ईयर क्या हुआ था, करेक्टर सर्टिफिकेट भी सर्टिफिकेट भी मांगा गया था। और साथ ही मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि जो ये ANM कोर्स में एडमिशन लेने के लिए फॉर्म फिल होंगे, उसके बाद क्या होगा, टेंथ और ट्वेल्थ के मार्क्स जोड़ के मेरिट बनेगी, उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। और फॉर्म फिल करते समय आपको सेंटर भी चूज करना होगा। सेंटर चूजिंग का मतलब होता है कि आपको कौन से सेंटर में एडमिशन लेना है, प्रायोरिटी वाइज आपको वो फिल करना होता है। आपको सारे सेंटर चूज कर दे होंगे, मतलब कि आपको इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि जो ANM पैंतीस ANM training centre हैं वह उत्तर प्रदेश में कहाँ कहाँ पर हैं। वैसे तो ऑलमोस्ट सारे ही डिस्ट्रिक्ट में हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ कि जो नोटिफिकेशन में दे रखा है पैंतीस ANM training centre, ये पैंतीस ANM training centre Uttar Pradesh में कहाँ कहाँ पर है उनके एड्रेस के साथ। तो आइए हम पहले वो लिस्ट देख लेते हैं कि कहाँ पर कौन सा ANM training centre है। और मुझे कुछ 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 फोटोज़ वगैरह मिली हैं तो वो भी मैंने उसमें ऐड कर दी हैं। आप आप लोग पहले ये वीडियो क्लिप देख लीजिए, उसके बाद हम बात करते हैं। आपको हमारी प्रीवियस वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि ANM कोर्स में एडमिशन के लिए नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, जिसमें एक जुलाई से इकतीस जुलाई तक आप एडमिशन के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही अगर नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ें तो इसमें लिखा है, वर्ष दो हज़ार तेईस में ANM के दो वर्षीय प्रशिक्षण के लिए प्रदेश के छत्तीस ANM प्रशिक्षण केंद्रों हेतु अठारह सौ सीटों पर महिला अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन पर विभागीय website W W W dot D G M H U P dot G O V dot in portal पर दिनांक एक सात दो हज़ार तेईस से इकतीस सात दो हज़ार तेईस तक आमंत्रित किए जाएंगे। यानी कि छत्तीस A N M training centre के लिए अठारह सौ सीट्स हैं। आज तो, तो हम बात करेंगे ये छत्तीस A N M training centre आखिरकार कौन कौन से हैं और कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं ए एन एम हलवाई की बगीची मथुरा रोड आगरा। आगरा में हमारा A N M training centre है जहाँ पर पचास सीट्स इसमें दी हुई हैं। इसमें देखिए साथियों, इसमें एड्रेस भी दिया हुआ है। दूसरे की बात करें हैं तो A N M training centre Aligarh, Aligarh में हमारा A N M training centre है, उसमें भी पचास सीट्स इन्होंने दी हुई हैं। लास्ट थर्ड नंबर पे बात करते हैं A N M training centre Ayodhya, हमारा अयोध्या में भी A N M training centre है। उसके बाद A N M district hospital Harra की चुंगी आजमगढ़, आजमगढ़ इसमें एड्रेस भी दे रखा है, आजमगढ़ में भी पचास सीट्स यहाँ पर हमारी दी हुई हैं। साथ ही दोस्तों मैंने कोशिश की है कि जो जो भी anmtc से मुझे फ़ोटोज़ मिले वो मैंने इसमें ऐड करने की कोशिश की है। उसके बाद फिफ्थ नंबर पर है A N M training centre near C M O campus Ballia, Ballia में, बांदा में भी है। और A N M training centre Fatehgarh Bareilly, Bareilly में भी हमारा A N M training centre है, उसका एड्रेस है फतेहगढ़। ये सा, साइड में ये A N M training centre Bareilly की फ़ोटो है और नियर सी एम ओ office बस्ती। उसके बाद बात करते हैं बस्ती में भी हमारा A N M training centre है। इसके बाद हम बात करते हैं A N M training centre Bijnor में। बिजनौर में हमारा कहाँ पर है? नेटौर में। नेटौर में ये हमारा बिजनौर का A N M training centre है, इसमें भी फिफ्टी सीट्स हैं almost. Next A N M training centre है इटावा में। इटावा में कहाँ पर है? टी बी हॉस्पिटल कैंपस में। Next A N M training centre Farrukhabad, Farrukhabad में भी हमारा A N M training centre है, वहाँ पर भी फिफ्टी सीट्स हैं। ऑलमोस्ट सभी जगह पर फिफ्टी फिफ्टी सीट्स इन्होंने दे रखी है। उसके बाद गोरखपुर में, गोरखपुर में भी है हमारा ए एन एम ट्रेनिंग। उसके बाद हम बात करें anmtc Hapur, Hapur में कहाँ पर? पिलखुआ में। जौनपुर में भी हमारा A N M training centre है, फिफ्टी नंबर पे। झांसी, झांसी में हमारा A N M training centre है। Then Kanpur नगर, कानपुर नगर में कहाँ पर है? A N M training centre leprosy hospital campus G T road Kanpur में। उसके बाद हम बात करें Lakhimpur Kheri, near district women hospital के पास में ही है लखीमपुर खीरी में जो A N M training centre है। उसके बाद हम बात करते हैं, ये मैंने कुछ कुछ फ़ोटोज़ हैं, ये इन्हीं सेंटर्स की हैं। इसके बाद हम बात करें तो अलीगंज में, लखनऊ में हमारा अलीगंज में A N M training centre है। Then महुआ में भी A N M training centre है। मैनपुरी में, मैनपुरी में कहाँ पर है? डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कैंपस में ही है मैनपुरी में जो हमारा A N M training centre है। उसके बाद हम बात करें तो मथुरा की, मथुरा में नियर सी एम ओ ऑफिस के पास में ही A N M training centre है। उसके बाद मेरठ में, मेरठ में जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है उसके पास में ही A N M training centre है। उसके बाद मिर्ज़ापुर में भी हमारा A N M training centre है। उसके बाद अब हमारी आती है ट्वेंटी फोर नंबर पर मुरादाबाद A N M training centre की। ऑफ कोर्स ये हमारा A N M training centre है जो कि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के पास में ही है और सी एम ओ ऑफिस के भी जस्ट साइड में ही है A N M training centre. अगर किसी को भी कुछ भी पूछना हो, कुछ भी डाउट हो तो वो कमेंट बॉक्स में मैसेज करके पूछ सकते हैं। देखिए मैंने छोटी छोटी सी अपने सेंटर की क्लिप लगाई है।
इसके बाद बात करते हैं मुजफ्फरनगर। मुजफ्फरनगर में भी हमारा anm training centre है। कुछ कुछ लोगों को डाउट है कि सेंटर कहाँ पर हैं कहाँ पर नहीं है, तो ये आज मैं आपके सामने पूरी की पूरी लिस्ट लेकर आई हूँ। पीलीभीत, पीलीभीत में कहाँ है? अमारिया anmtc है। उसके बाद प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ में भी anm training centre है, सीएमओ ऑफिस के पास में। रायबरेली में सीएमओ कैंपस में ही anm training centre है। उसके बाद बात करते हैं रामपुर की। रामपुर में कहाँ पर anm training centre? मिलक में, रामपुर के पास में ही है, थोड़ा सा डिस्टेंस है, मिलक में है हमारा anm training centre. उसके बाद बात करते हैं सहारनपुर। सहारनपुर में भी जो ANM training C V D hospital campus के में ही है सहारनपुर का anm training centre. उसके बाद बात करें शाहजहाँपुर में, शाहजहाँपुर में लोधीपुर में है anm training centre. उसके बाद अगर सीतापुर की, सीतापुर में anm training centre है जो है नीरा हॉस्पिटल के पास में ही है। उसके बाद सुल्तानपुर का जो anm training centre है वो पुलिस लाइन के पास में है। उसके बाद बात करते हैं वाराणसी, ये भी मेरा काफ़ी favourite anm training centre है। anm training centre बड़ा गांव, वाराणसी में दो सेंटर हैं, एक बड़ा गांव में और चोलापुर में। दोनों ही सेंटर बहुत अमेजिंग है, बहुत अच्छे। वैसे तो बाकी सारे anm training centre में जो क्वालिटी आउटकम है, आउटस्टैंडिंग है, जहाँ तक कि मुझे पता है। साथ ही इन सारे फोटोज़ और वीडियोज़ के माध्यम से आपको पता ही चल ही गया होगा। तो are you excited for coming A N M training centre?
तो देखा आप लोगों ने जो ये हमारे पैंतीस anm training centre हैं उनकी लिस्ट के वो कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में है। तो मैं सब आपको अगर कोई भी क्वेरी हो, कोई भी कंफ्यूजन हो कि कैसे एडमिशन लेना है, कब क्या प्रोसेस होगी, तो उसकी सारी अपडेट मैं आप लोगों को ज़रूर शेयर करूँगी। और साथ ही अगर आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन है, कोई डाउट है, तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करके पूछ सकते हैं, क्योंकि मैं जो मेरा जो वर्क प्लेस है वो अभी मैंने जो आपको लिस्ट दिखाई थी उसमें से anm training centre Moradabad जो है वही मेरा वर्क प्लेस है।
एक जुलाई
से इकतीस जुलाई तक anm course में एडमिशन के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए आपको W W W dot D G M H U P dot G O V dot in की वेबसाइट पर जाना होगा। वहाँ जाकर आप देखेंगे कि कुछ इस तरीके का नोटिफि कुछ इस तरीके का इंटरफेरेंस आपके सामने आएगा। इसमें नीचे की साइड जो न्यू नोटिफिकेशन है इसमें देखिए ऊपर लिखा, यहीं पर ये ऊपर की साइड है, इसमें न्यू नोटिफिकेशन में जाकर आप पूरा नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही जो यहाँ पर और साथ ही A N M G N M और साथ ही जो ये ऊपर की साइड लिखा है A N M G N M जहाँ पर लिखा है कोर्स में एडमिशन, वहाँ पर आपको क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक जुलाई से फॉर्म आ जाएगा। अभी वहाँ अभी फॉर्म नहीं आया है पोर्टल पर, इसीलिए यहाँ पर ब्लैंक दिखा रहा है। और साथ ही मैं आपको डॉक्यूमेंट के बारे में बता दूं तो डॉक्यूमेंट में आपके पास होना चाहिए आधार कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र। अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट होना चाहिए। आशा और संगनी है जिन्हें पाँच साल हो गए हैं वो अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट उसमें लगाएंगे। तो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें, जिससे कि आने वाली सारी अपडेट और जो भी नोटिफिकेशन आता है वो आप लोगों तक पहुंच सके, कोई भी कंफ्यूजन ना हो आप लोगों को, आप बहुत इजीली फॉर्म अप्लाई कर सके और जो भी अपडेट आती है वो आप लोगों तक पहुंच सके। एक जुलाई से जैसे ही फॉर्म अप्लाई करना स्टार्ट हो जाएंगे, हम आपको बताएंगे स्टेप बाय स्टेप आपको फॉर्म कैसे फिल करना है। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करके पूछ सकते हैं। आप जल्दी से अपने सारे डॉक्यूमेंट रेडी कर लीजिए, जिससे कि फॉर्म अप्लाई करने में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन सभी लोगों तक पहुंच सके। Thank you for watching this.